नमस्ते प्रैक्टिकल गुव चनल में आहब का हार्दिक स्वागत है आज मैं आज आपको बता रहा हूं इंजन ओवर हीटिंग हमारी पाइक के अंदर और जो ओरल डला हुआ है उसका लेवल हम को चेक करना है कितना है एक तो minimum रहता वेकि मेंक्जिमम रहता उसके बीच में आपका लेवल कम है तो वो प्रॉपर तरीके देल में नहीं हो पाएगा लूपरिक्शन नहीं होगा तो गाली गरम हो सब्सक्राइब करता है तो उसके लिए उसी ग्रेट का इंजन वाल चाहिए जो बरावर तरीके से उसके अंदर सभी जगह सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें इसके बाद आपको देखना है ओईल पंप यदी सट्रम नहीं कर रहा है उसकी वह इंजन जढ़ा गरम हो जाएका तो ओलपंप को डेखना है ठीक है और एकटीथ को देखना है इसका इंजन के अंदर जितने सारे और याने के पैसे यह जोग तो नहीं हो तो इसकी वैसे यह प्रोपर तरीके से चोक हो जाएगा तो इंजन उल उसके अंदर सर्कुलेट नहीं करेगा तो यह गाड़ी जल्दी घरम हो जाती है इसके वाइसे कभी-कभी पिश्टन सीज हो जाता है जाम हो जाता है तो ओल ओल पंप को आपको चेक करना है ठीक है इसके आप रणाउट फ्रेक्षिन प्लेट एंड प्रेसर प्लेट यदि यद CR sl Ayto fridork ख உ गई है तो भी franchise जादा कर और महो जाता था तो करना है और इंग को चेक करना है इसके बाद इसको इधी खराब तो बदल देना चाहिए फ्रेक्शन प्लेट क्लेच प्लेट इनको आपको चेक करना है यह प्रोब्लम करें जिसके इंजन ज्यादा गर्म हो जाता है तो आशा करता हूं यह वीडियो आपको अच्छे लग